हमेशा देखा गया है कि लोग सपने तो बड़े बड़े देखते हैं, उम्मीदें भी बड़ी बड़ी बांधते हैं, लेकिन रास्ता गलत चुन लेते हैं और तब ज़िंदगी अजब बन जाती है। और कई बार बेहतर ज़िंदगी जीने का सपना जुर्म का शक ले लेती है और तब ज़िंदगी बदतरीन अंजाम का शिकार बन जाती है। आज की कहानी में भी बिल्कुल ऐसे ही होता है, जिसके वजह से कई लड़कियों की ज़िंदगियाँ तबाह और बर्बाद हो जाती है। तो नमस्कार प्रणाम, मैं हूँ विनोद झा और स्वागत करता हूँ आप सभी दोस्तों का आज के crimestory के इस नए एपिसोड में। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप अपना प्यार और आशीर्वाद ऐसे ही हमारे ऊपर, हमारे चैनल के ऊपर बनाए रखिए, क्योंकि आपके प्यार की और आशीर्वाद की हमें ज़रूरत है। तो आइए अब शुरू करते हैं आज की कहानी। दोस्तों, आज की जो सच्ची घटना सुनाने जा रहा हूँ, ये सच्ची घटना है अपने देश की राजधानी Delhi की। ये उस समय की बात है जिस समय धारा 370 हटाया गया था। 15 अगस्त की तैयारी पूरे देश में जोर शोर से चल रही थी और अपने देश की राजधानी Delhi में भी 15 अगस्त की तैयारी जोरों पर थी, जिसके लिए पूरे Delhi में कानून व्यवस्था बिल्कुल चाक चौबंद थी। कोई भी पक्षी पर ना मार पाए, इसके पूरे इंतजाम कर दिए गए थे। 15 अगस्त से पहले ही 14 अगस्त को Delhi महिला हेल्पलाइन पर एक महिला का फोन आता है। वो महिला बेहद घबराई हुई होती है और वो महिला फोन पर कहती है कि मेरी बेटी को बचा लीजिए, मेरी बेटी जिसकी उम्र है 20 साल, वो अपने घर से लापता है, उसका कहीं कुछ पता नहीं चल रहा है। जैसे ये खबर महिला आयोग को लगती है, फौरन महिला आयोग सकते में आ जाती है और किस कृष्णा नगर थाने में इसकी शिकायत कर दी जाती है। और जैसे ही महिला आयोग से पुलिस को शिकायत मिलती है कि एक महिला की लड़की जो है, जिसकी उम्र करीब 20 साल की है, एक जवान बेटी घर से गायब है, तो सबसे पहले पुलिस एक टीम बनाती है और टीम बनाने के बाद उस जगह पर जाती है जो एड्रेस वो महिला फ़ोन करके बताई थी। अब पुलिस की टीम जैसे ही उस महिला के घर पर पहुंचती है तो उस लड़की की छोटी बहन होती है, वो पुलिस को बताती है कि सर, मेरी जो दीदी है वो कहीं भी है या जहाँ भी गई है, इस सब के जानकारी उसकी एक सहेली है उसको है, लेकिन वो बता नहीं रही है। अब जैसे पुलिस को उसकी सहेली के बारे में पता चलता है, पुलिस फ़ौरन उसकी सहेली के पास जाती है और उसके बाद उससे पूछताछ करना शुरू कर देती है। लेकिन वो लड़की बिल्कुल भी कुछ भी बताने की मूड में नहीं होती है और कुछ भी बताने से मना कर देती है। वो कहती है कि मुझे कुछ भी नहीं मालूम कि वो कहाँ है। लेकिन पुलिस बहुत ज़्यादा समझाती बुझाती है उस लड़की को और काफ़ी समझाने बुझाने के बाद वो लड़की बताना शुरू कर देती है और लड़की जो चीज़ बताती है वो सुनकर पुलिस भी थोड़ी देर के लिए चकरा जाती है। वो लड़की कहती है, सर, दरअसल नंदनगरी इलाके में ऑनलाइन सेक्स रैकेट चल रहा है और वो लोग 20 से 25 साल की उम्र की 20 से 22-25 साल की उम्र की लड़कियों को वो अपनी जाल में फंसाते हैं और वो उससे धंधा करवाते हैं और ये लड़की भी दरअसल उन्हीं लोगों के चुंगल में है। अब जैसे ही पुलिस को इस तरीके का सेक्स रैकेट के बारे में पता चलती है तो पुलिस फ़ौरन उस जगह पर पहुँच जाती है नंदनगरी में, जहाँ पर उस सेक्स रैकेट में जो महिला चलाती थी, जिसका नाम होता है नजमा, जिसकी उम्र होती है सत्ताईस साल, इसमें उसका साथ दे रहा होता है उसका पति असगर, जिसका उम्र है तीस साल, और असगर का एक दोस्त भी होता है जिसका नाम है कमर राजा, उसका भी उम्र है तीस साल। उस जगह पर जाकर जो एक घर में ए, वो लोग पूरा सेक्स रैकेट चलाते थे, पूरा सेटअप वो अपने घर में बना रखे थे, और पुलिस जब इन तीनों को अरेस्ट करती है और इन तीनों से पूछताछ करती है तो काफ़ी ही हैरान करने वाली खुलासा होती है। दरअसल पुलिस को ये लोग बताते हैं कि इनका जो सेक्स रैकेट चलता है बिल्कुल ऑनलाइन तरीके से चलता है। बाकायदा इसके लिए ये लोग एक मोबाइल ऐप्स भी बनवा रखे हैं। इस मोबाइल ऐप्स के ज़रिए ही ये लोग काम करते हैं और इनके जो काम करने का तरीका होता है रात के 10 बजे से लेकर के सुबह का 6 बजे तक का होता है। और जो भी जिस भी ग्राहक को जिस्म की चाहत होती है वो इस ऐप के ज़रिए इन लोगों से कांटेक्ट करते हैं और उसके बाद ये लोग ऐप्स के ज़रिए ही लड़कियों का जो फोटोग्राफ्स होती है वो अपने ग्राहक तक भेजते हैं और उसके बाद उन फोटोग्राफ्स में जो लड़की सबसे सुंदर होती है या जिसको ग्राहक पसंद करते हैं, फिर उसकी बोली लगाई जाती है और जो सबसे ज़्यादा बोली लगाता है वो लड़की उसको मिल जाती है। इस तरीके से इनका काम करने का ये तरीका था। और सिर्फ ये लोग देह व्यापार ही नहीं करते हैं, बल्कि वो वीडियो कॉल के ज़रिए ही अपने कस्टमर के कांटेक्ट में लोग रहते हैं। दरअसल ये सभी लड़कियों को ये लोग हिदायत देते हैं कि कोई भी कस्टमर अगर तुमसे बात करना चाहे, अश्लील बात करना चाहे, तो तुम्हें खुलकर करनी पड़ेगी। इसीलिए लड़कियाँ अक्सर अपने ग्राहकों से अश्लील बातें भी क्या करती थी और ग्राहकों के कहने पर वो कभी-कभी न्यूड भी हो जाती थी और न्यूड होकर के उससे बातचीत करती थी। इस तरीके का पूरा खेल ऑनलाइन तरीके से चलता था, एक मोबाइल ऐप्स के जरिए चल रहा था और जिसमें 20 से लेकर के 25 साल की लड़कियाँ तबाह और बर्बाद हो रही थी। जब इन लोगों से पुलिस पूछती है कि दरअसल तुम लोग लड़कियों को लाते कहाँ से थे, उस पर ये लोग पुलिस को कहते हैं कि हम ऐसी लड़कियों की तलाश में रहते थे जो लड़की जल्दी पैसा कमाना चाहती हो, जो मौज मस्ती की ज़िंदगी जीना चाहती हो, जो बिना मेहनत का ही सब कुछ ज़िंदगी में पाना चाहती हो, जो ऐशो आराम की ज़िंदगी जीना चाहती हो, ऐसी लड़कियों को हम टारगेट करते थे। और जब ऐसी लड़की मिल जाती थी तो उसको हम इस तरीके से ऑनलाइन सेक्स रैकेट में शामिल करके काम करवाते थे। तो दोस्तों, यहाँ पर सोचने वाली बात यह है कि बेहद हैरान करने वाली और गंभीर मामला है और ये सभी पेरेंट्स को इस पर काफ़ी ध्यान देने वाली बात है। जब ये सारी कहानी पुलिस के माध्यम से लोगों तक पहुँचती है तो सुनने वाले को भी अपने कानों पर यकीन नहीं होता है। और इस कहानी में एक मैसेज भी है और मैसेज ये है कि उन सभी पेरेंट्स के लिए, अगर उन लोगों के घर में पैसों की दिक्कत होती है, उनकी बेटियों के पास पैसे नहीं होते हैं, तो अचानक उनके बच्चों के पास, उनके लड़कियों के पास महंगे महंगे फ़ोन कहाँ से आ जाते हैं और महंगी महंगी चीज़ें कहाँ से आ जाती है। ऐसे जब चीज़ कोई अपने परिवार में अपनी लड़कियों को देखें तो वो अब पेरेंट्स वो टोकते क्यों नहीं अपने बच्चों को कि तुम ये सब लाए कहाँ से? अगर तुम्हारे पास पैसे नहीं था तो तुम इतने महंगे फ़ोन और इतने महंगे महंगे गिफ्ट्स तुम्हें देता कौन है? इस तरह की बातें पेरेंट्स को अपने बच्चों से ज़रूर करनी चाहिए और अपने बच्चों का देख रेख ज़रूर करनी चाहिए, क्योंकि ये 20 से 22 साल का जो उम्र होता है ना, वो पैर बहकने के लिए काफ़ी होते हैं। इस उम्र में लड़कियाँ अक्सर बहक जाया करती है। इसीलिए माँ बाप को चाहिए कि अपने बच्चों पर ध्यान रखें और अपने बच्चों के साथ एक दोस्ताना संबंध बनाए रखें, ताकि उनका बच्चा कभी भी गलत कदम पर नहीं, गलत रास्ते पर ना जाए। अगर उसके ज़िंदगी में अगर कोई उससे गलत काम करवाना चाहे तो वो अपने मम्मी पापा से पापा से ना भी कहे तो उसकी मम्मी एक दोस्ताना रिश्ता बनाए अपने बच्चों से और फिर कम से कम वो अपनी माँ से अपने दिल की सारी बातें कह सके। अगर वो लड़की भी जल्दी पैसा कमाना नहीं चाहती और इन लोगों के लालच में न पड़ती तो उन सभी लड़कियों की ज़िंदगी बर्बाद होने से बच जाती। न जाने कितनी लड़कियाँ कैसे कैसे लोगों के पास गई होगी, वो लोग भी किसी न किसी के बेटी रही होगी। इसीलिए दोस्तों, इन चीज़ों का सभी पेरेंट्स को ध्यान रखना चाहिए और इस तरह का कहानी सुनाने का मतलब किसी के भी दिल को ठेस पहुंचाना बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि हमारे समाज में इस तरह की जो गतिविधियाँ हैं लगातार बढ़ रही है। तो ऐसे आपराधिक मानसिकता वाले लोगों पर नज़र रखें और अपने और अपने परिवार को और अपने समाज को ऐसे लोगों से सुरक्षित रखें। यही हमारा ये कहानी सुनाने का मकसद है। ये कहानी आप लोगों को कैसी लगी और इस कहानी के बारे में आप लोगों की क्या राय है, मुझे कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा। तो ये थी आज की कहानी। मिलते हैं कल किसी दूसरी कहानी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत दोस्तों।